बिना कोई ड्राई फ्रूट्स और बिना बाज़ार का मसाला यूज़ करे आज हम बनाने वाले हैं एकदम थिक, रिच और क्रीमी matar paneer की ये सब्ज़ी जो बनेगी एकदम Restaurant Style. तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाना है। गैस को ऑन करके उस पर एक कढ़ाई या पैन चढ़ा देंगे। उसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल और डालेंगे जीरा। जीरा भुन जाने के बाद उसमें हम डालेंगे कुछ खड़े मसाले और इनको भी हम स्लो फ्लेम पर रोस्ट कर लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे फाइनली चॉप गार्लिक और अनियन। अनियन और गार्लिक को हमें बहुत ही अच्छे से रोस्ट करना है जब तक ये ब्राउन कलर के नहीं हो जाते। स्लो फ्लेम पर इसको आप आराम से रोस्ट करें। दो टमाटर, एक हरी मिर्च और थोड़ा सा अदरक का प्यूरे बनाएँगे और उसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही में डालेंगे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, रेड चिली पाउडर और नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। इन सब मसालों को डाल के हमें टमाटर को बहुत अच्छे से भूनना है। तो यहाँ टमाटरों को आप एकदम स्लो फ्लेम पर भूनें, चाहे तो इसमें ढक्कन लगा दें और इसका तेल ऊपर आने तक आप इसको अच्छे से रोस्ट कर लें, जिससे टमाटरों का सारा कच्चापन निकल जाएगा। एक बार टमाटर अच्छे से भुन जाएँगे, उसके बाद इसमें आपने जो खड़े मसाले यूज़ किए थे वो भी हम हटा देंगे। खड़े मसाले हम इसमें से हटा देंगे और साथ ही में यहाँ पे लिया है एक कप मटर के दाने, जिसको बॉईल करके हम इसमें ऐड कर देंगे। अब हम एक मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे मटर को भी इन टमाटरों के साथ भून लेंगे। थोड़ा सा पनीर भी हम इसमें घिस के डाल देंगे, क्योंकि हम यहाँ पे काजू की ग्रेवी नहीं बना रहे हैं, तो ग्रेवी को रिच करने के लिए हम यहाँ पे पनीर का ही यूज़ करेंगे। इसको हम इसके साथ मिक्स कर देंगे। अब हम यहाँ पे डालेंगे पानी। तो पानी आपको जितनी थिक कंसिस्टेंसी की आपको ग्रेवी चाहिए उसमें आप ऐड करें। यहाँ मैंने एक कप पानी ऐड किया है और इसमें एक उबाल आने देंगे और फ्लेम को लो करके हम इसे पाँच मिनट के लिए उबलने देंगे। अब एक पैन में थोड़ा सा तेल गरम करेंगे और यहाँ पे लिया है मैंने पनीर 250 ग्राम, जिसको मैंने क्यूब्स में कट कर लिया है। तो इस रेसिपी में पनीर को हम शैलो फ्राई करके ऐड करेंगे, इससे सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है। शैलो फ्राई किया हुआ पनीर भी हम इस ग्रेवी में ऐड कर देंगे। स्लो फ्लेम पर ही हम इसको उबलने देंगे। तो पनीर ऐड करने के बाद इसमें मैंने डाल दिया है फ्रेश मलाई या फिर फ्रेश क्रीम, आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप उसमें ऐड करें। ऊपर से डालें थोड़ा सा चीनी और गरम मसाला। चीनी इसकी खटास को बैलेंस करने में और इसको फ्लेवर एनहेंस करने में बहुत हेल्प करती है, तो आप चीनी थोड़ा सा ज़रूर डालें और साथ में गरम मसाला। तो यहाँ पे हमारी एकदम बढ़िया सी matar paneer ki sabzi बन के रेडी है। बहुत ही ईजीली बन जाती है। बेसिक चीज़ें हमने इसमें यूज़ करी हैं जो आपके किचन में ऑलरेडी अवेलेबल होती हैं। लास्ट में इसको हरा धनिया डाल के आप गार्निश करें और गर्मा गर्म इसको पराठा, पूड़ी, राइस या फिर चपाती के साथ इसको सर्व करें। तो बहुत ही जल्दी बन जाने वाली matar paneer ki sabzi यहाँ पे रेडी है। आई होप आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। Do give it a try and let me know how it turn out for you. Till then stay connected to Cook Easy with Shruti. Bye bye and take care.